काइज आए इंग ब्लाउस कट करेंगे हमने पीछे का पार्ट लिया है इसकी लंबाई एक इंच एक्स्टर है हमने इसको कम करना भी आपको इस वीडियो में बताऊंगे कि में बराबर रखाया पेस को अब दास्तर पहले से काट रखा तो इसके साप समने इसको काट लिया जो एक इंच लंबाई एक्स्टर है उसको हम इस पर कम करेंगे देखें आदा इंच का निशान लगाऊंगी में अब निशान को सीधा कर लूँँगी कुड़े में सीधा कर लूँगे इस निशान को में अब कुड़ें से जॉइन्ट होते वे हम स्लाई लगाएंगे बेकुड़े इस परकार से में इसमें निशान लगा इस परकार हम स्लाई लगाएंगे एक जpret में में नेक फ्नीशिं लगा लिए इसमें रहें परकार मेंच परकार से में परकार स्लाई लगाएंगे प्रावर में मस्तर बिचा के इसमें नीचे आदा इंच के मार्जन पर लगाएंगे और उपर से जिस कला की डिजाइन जो हमारी बढ़ेंगे इसके डिजाइन पर लगाएंगे कट कर लेंगे गले को चुट-चुटे पॉइंट मार देंगे हम ताक इगला हमारा फनी सिंग से पर लेंगे हम अपर स्लाई मार देंगे दोनों साइट गले पर भी और नीचे भी चारो तरफ कच्चा कर लेंगे हम लेटे डालेंगे पीछे दोनों कि आगे का पेस लेंगे हम आगे का पेस का मैंने वीडियो डाल लगा है कि तीरा कट ब्लाउज है ब्लाउज है वीडियो वाच करना ना भूले है दोनों साइट के कंदे जोड लेंगे अब गले की पट्टी लगाएंगे गले की पट्टी में लगा लिए दोनों साइट लगा लेंगे इसी प्रिकार से कि पिटिंग का निशान लगाऊंगी गई 32 जेश्ट इसले मैंने आठ लिया है यहां पर 26 है तो मैं पॉने साथ का निशान लगाऊंगी कमर कि यह निशान दोनों साइट लगा लूँगी कि साइड में में स्ले लगा दूंगा इसले लगा लूँगी मैं कि इसके बाद गया जान प्रिटिंग का निशान पर स्ले लगाएंगे एक उसलाई फ्रिटिंग के निशान से एक पेट दूरी पर लगाएंगे धिनर टाइट के लिए दोनों साइड इस इपर करसे में फ्रिटिंग के निशान लगा लूँगी प्लावस के लंबाई के कॉडिंग में निसान लगाऊंगी 13 आ निसान लगांगी दौनर साइड लेंगे इस सफोल्ड परके स्लाइड लगा लगांगी में कच्ची स्लाइड बातमें इसमें तुरपाई कर लेंगे कि दोनों सेड इस प्रकार से स्लाइल लगा लूंगी में कच्छी है कि स्लिफ्स कार्टिंग गाई इसी स्लिफ्स में भी इंपोर्टिक डिजाइन है पूरी स्लिफ्स में वर्को रखा है कि स्लिफ्स का मेजर्मेंट गाई आप वीडियो में देख सकते हैं जिस परकार से मैंने लिया है साड़े आठ की बाजु लूंगी में चोड़ाई में लाइस दस इंच लंबी मेरी बाजु में लॉस्की फिटिंग से दो इंच एक्स्टा में मार जन रखूंगी यह से मिलालुमगी मैं एक इंच नीचे लेकर तेची लाइन कट गी है मिन आदा इंच यह करूंगी को इस लिफ्स को कट कर लूंगी यह है करी कटिंगो कट कर लूंगी है का इस लिफ्स है इस मेरी कि एक से चोड़ाई में कम है तो मैं बताउंगे आपको जाएंट लगा चाहिए एमारी ब्रॉपस में जाएंटी आता है देखिए हमस हैं इस जोइंट काहस है हमने पहले बराबर दिया है स्लिप्स को डिजाइन को बराबर किया देखों हमें साधे एट के बाद चाहिए साथ ही है तो इसमें जॉइंट लगा देंगे कपला को पहले हम नौ इंच लिया है मैंने आसे इसको सीध्य कट कर दूंगी हमने आधे इंच एक्स्ट्र लिया है गाइस दोना बाजियोट को बीच में से अलग कर लूंगी मैं फिर zwar इसमें एक साइड जदर की साइड अमारा कपडा कर में इन जॉइंट लगा दूंगी दोनव बाजियों मैं कि मैंने दोनों में जॉइंट कर दिया है कपड़ा अस्तर पर रख़़ा इसमें कटिंग कर देंगे कपला मिने थोड़ा एक्स्ट्रा ही ली आए गाईस कप्छी याइन कभी आप स्थर का ब्लॉज कट करें थोटसे कप्डा एक्स्ट्रा लेना चाहिए कि दोनों स्लिप्स को कपड़े में जॉइंट कर लूँगी इस प्रकार हम करते हैं नॉर्मली उसी प्रकार में दोनों बाजू को अस्तर से जॉइंट कर लूँगी झाला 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 झा कि एक्स्ट्रा कट कर दिंगे दॉन के सिलप्स में से जो बिग पुर्ण एक्स्ट्रा लिए तो को कट कर दिंगे कि दोना में से कट कर लिया मैंने उसे फिटिंग करने सान लगाएंगे किद लिए ग्लॉज्ट रखो dalॉज्ट रखो लॉड्क किस बिटिंग करा निल सान लगाएंगे सा यां यंक आफ़ां पर नापेंगे मुअ कहां पत्रिक Holz नहीं करा कंप करते हैं एलुज्टлом लोज्ट disparities कर्या लां जाती है तो चक्थव कि दोने बाजियों के स्लाइक कर दूंगे इस लिफ्ट में तयार है इसको जॉइंट करना बताऊंगे मैं आपको हम बलाउस को उल्टा करेंगे इसे लिफ्ट को सीधा इसे अधा इंच के आदा इंच पर हम गोलाई पर लगा देंगे जैस प्रकार से मैंने लगाई है यह स्लिफ्ट मारी रडी है इस तरह से दोना चलिफ्ट मेन इस तरह से लगादी नास थेंच पर वरचिंग गाइच प्लीज लाग्ट प्लीट बेदेंगे इस लागड गाई प्लीज शिक्रब्टा इस दोटान को मारे इस प्लीड़के प्लीट करेंगे